क्या होता है कोरोना वाइरस कोरोना वाइरस एक वाइरस का ग्रूप है जिसमें कई तरह के वाइरे शामिल है अगर इन वाइरस को एक माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो इसकी सदा पर मुकुट जैसे स्पाइक्स दिखेंगे इसलिए इसका नाम कोरोना जो एक क्राउन की तरह हो रखा गया है कोरोना वाइरस को चार सब कार्टिग्री में क्लासिफाई किया जाता है एल्फा, बीटा, कामा और डेल्टा 1960 में पहली बार इंसानों में पाया जाने वाला कोरोना वाइरस का पता चला था इसमें चार समान ने टाइब के करोनावाइरस हैं 229E, NL63, OC43, HKU1 दुनिया भर में लोग आम तोर में इन चार टाइब के मानव करोनावाइरस से संक्रमित होते हैं जादा तर करोनावाइरस जानवरों में पाय जाते हैं पर कभी-कभी कुछ coronavirus जो जानवरों को संक्रमित कर सकते हैं, वो लोगों को भी बिमार बना सकते हैं और एक नया मानफ coronavirus बन सकते हैं। हमको कुछ और आसमान एक coronavirus के बारे में भी पता चला जैसे की Severe Acute Respiratory Syndrome SARS, Middle East Respiratory Syndrome MERS और सबसे नया 2019 Novel Coronavirus. What is Novel Coronavirus? 2019 Novel Coronavirus एक बीटा करोना वाइरस है, जिसके बारे में सबसे पहले चीन के वोहान शहर में पता चला, इसको सास संबंदी बिमारियों के प्रकोप के रूप में पहचाना जाता है। ये वाइरस वोहान शहर के एक मीट मार्केट से आया और उसका origin bat मतलब चिमगादर बताई जा रही है। पहले ये बताया जा रहा था कि ये वाइरस जानवरों और पश्वों से इंसानों में फैल रहा है। कित्यू रोगियों की बढ़ती संख्या को देखते हुए ये पता चला कि अब ये वाइरस एक इंसान से दूशरे इंसान में भी फैल रहा है। What are the symptoms? क्या लक्षण हैं इसके? ये वे लक्षण हैं जिससे पता चलता है कि कोई इंसान कोरोना वाइरस से संक्रमित है। कोरोना वाइरस में सरदर्ध होना, नाग बहना, नाग से पानी निकलना, खासी आना और गले में कराश रहना, उखार आना, बार बार चीक आना और अस्थमा का बिगड़ जाना, ठकान का महसूस होना और निर्मोनिया भी हो सकता है। इस वाइरस की वजह से फेफ़ों में सूजन आ जाती है, यह वाइरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है और इसलिए यह घातक है, और सुरक्षा के लिए उचित साफधानी बरतने की जरूरत है। क्या यह वाइरस हवा से फैलता है? यह वाइरस संक्रमित लोगों के संपर्क में आने से फैलता है। इसमें सभी संक्रमित इंसानों को मास का प्रियोग करना चाहिए और हातों को सैनिटाइज रखना चाहिए। क्या इसकी वजह से आपकी जान जा सकती है? यह वाइरस कम इम्मिनिटी वाले लोगों के लिए घातक साबित हो सकता है जैसे की बच्चों और बुजूर्गों में। यदि कोई पहले से ही किसी बिमारी जैसे अस्थमा, निमोनिया, इत्यादी से बीडित है तो उनके लिए यह वाइरस जान लेवा हो सकता है। ऐसा नहीं है कि जो भी इस वाइरस से संक्रमित होता है वो मर जाता है। ऐसे कई व्यक्ति हैं जो कि संक्रमन के आज से 15 दिन के बाद क्रोना वाइरिस संक्रमन से मुक्त हो गए है। अपने हाथों को धोना सबसे महत्पूर काम हैं जो आप कर सकते हैं। अगर आपको जुखाम या फ्लू हैं तो मास्क जरूर पहने। चीकते समय अपना मुँ ठक कर रखें। हैंड सानिटाइजर के साथ अपने हाथों को साफ करें। कोरोना वाइरिस का अभी तक कोई भी इलाज नहीं हैं। वैज्यानिक कोरोना वाइरिस के लिए वैक्सीन मनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। अभी तक किसी भी तरह की कोई वैक्सीन या दवाई की खोज नहीं हो पाई है जो की कोरोना वाइरिस का सामना कर सकें। कोई भी एंटिबाइटिक इस पर असर नहीं करती क्योंकि यह एक वाइरिस है ना की कोई बैक्टिरिया। अभी प्राइटिक नहीं करता देट अब दूदिख एंट नहीं करता है झाल दूस्ट नहीं कि अवर्चेट नहीं करते बैक्टिर्स करते हैं।